तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं अग्नि से। तो अग्नि क्या है? सबसे पहले याद रखें, सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल, मध्यम से द्वीपीय श्रृंखला श्रेणी की विकसित की गई बैलिस्टिक मिसाइल है। तो ये तीन महत्वपूर्ण भाग आपको याद रखना होगा, सतह से सतह, मध्यम से द्वीपीय श्रृंखला और तीसरा बैलिस्टिक। तो ये तीन प्रमुख बातें हैं जो कि आपको अग्नि मिसाइलों के बारे में ध्यान रखना है। अब अग्नि मिसाइलें जो है वो भी विभिन्न प्रकार की, तो एक एक करके जो विभिन्न श्रेणियां हैं अग्नि मिसाइलों की, उनके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले है आपका अग्नि एक। तो जब हम अग्नि एक के बारे में बात करते हैं तो ये एकल चरण, चरण का अर्थ क्या है? जब हम बात करते हैं किसी भी मिसाइल की या किसी भी प्रक्षेपक की भी, तो आप देखेंगे वहां पर चरणों का हम बात करते हैं। तो चरणों के बारे में बात करने का अर्थ ये होता है कि कितने चरण में आपने प्रणोदक डाल करके रखे हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर हम, आप अगर वापस जाएं जहाँ पर आपने अंतरिक्ष विज्ञान के बारे में बात किया है, तो अंतरिक्ष के बारे में बात करते समय आपने जब प्रक्षेपक के बारे में पढ़ा होगा, जब हम बात करते हैं पीएसएलवी और जीएसएलवी की, तो मान लीजिए यदि हम पीएसएलवी की बात करें तो पीएसएलवी में ये चार चरण होते हैं, जिसमें कि चार चरण में से पहले चरण में आप ठोस प्रणोदक डालते हैं यानी सॉलिड फ्यूल डालते हैं, उसके बाद आप तरल प्रणोदक डालते हैं, फिर आप ठोस, फिर आप तरल प्रणोदक डालते हैं। तो ये पीएसएलवी होता है। तो इसके ये चार चरण होते हैं। इसी प्रकार से मिसाइलों के भी चरण होते हैं। तो जब हम बात करते हैं अग्नि एक की, तो अग्नि एक जो है वो एकल चरण है। हालांकि हमने अग्नि एक की ऐसी भी श्रेणी देखी है जहां पर दो चरण का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन प्रमुखता आप ये देखेंगे कि ये एकल चरण मिसाइल है। तो एकल चरण ठोस प्रणोदक यानी सॉलिड फ्यूल का इस्तेमाल कर रहे हैं। 700 से 1200 किलोमीटर तक की दूरी ये तय कर सकता है और ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है। तो ये कुछ प्रमुख बातें हैं जो आपको ध्यान रखना होगा। और परीक्षा में आप देखेंगे कि ऐसे ही कुछ तथ्य होते हैं जिन्हें तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है आपके सामने, और आपको वहां पर इस प्रकार से हो सकता है कि वो कंफ्यूज करने की कोशिश करें। तो ये बात आप याद रखें कि 2000 किलोग्राम तक का मुखास्त्र ये रख सकता है, उतनी विस्फोटक शक्ति होती है। तो 700 किलोमीटर तक 2000 किलोग्राम और 1200 किलोमीटर तक 1000 किलोग्राम की विस्फोटक शक्ति को ये ले जा सकता है। तो ये अग्नि वन की बात हो गई, यानी अग्नि एक की बात हो गई। एक और तथ्य जो आप याद रख सकते हैं, ये ट्रांसपोर्टर इरेक्ट लॉन्चर यानी टीईएल वाहन से सड़क या रेल मोबाइल मंचों के माध्यम से भी प्रक्षेपित किया जा सकता है। तो ये अग्नि एक हो गया। तो अग्नि एक के बारे में आपको क्या रखना है याद? एकल चरण, 700 से 1200 किलोमीटर तक की दूरी, और इसके अलावा ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है। ये तीन सबसे प्रमुख बातें हैं जो आपको ध्यान में रखना होगा परीक्षा के दृष्टिकोण से। फिर आ जाता है अग्नि दो। तो जब हम अग्नि दो की बात कर रहे हैं तो अग्नि दो के बारे में आपको क्या याद रखना है? मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल, 2000 से लेकर के 3500 किलोमीटर तक की मारक क्षमता, दो चरणों में ठोस प्रणोदक मिसाइल, ठीक है, तो दो चरण 2000 से 3500 किलोमीटर, बैलिस्टिक मिसाइल, मध्यम दूरी। ये चार प्रमुख बातें हैं जो आपको परीक्षा के दृष्टिकोण से याद रखना होगा। 1000 किलोग्राम विस्फोटक शक्ति को 2000 किलोमीटर तक और उससे कम विस्फोटक शक्ति को 3500 किलोमीटर तक ले जाने की ये क्षमता रखता है। फिर इसे भी ट्रांसपोर्टर इरेक्ट लॉन्चर वाहन से सड़क या रेल मोबाइल मंच के माध्यम से इसे प्रक्षेपित किया जा सकता है। तो ये कुछ प्रमुख बातें हो गई अग्नि दो के बारे में। तो ये आप याद रखें, ये जितने भी हम यहाँ पर तथ्य देख रहे हैं ये आपकी प्रारंभिक परीक्षा के लिए सीधे सीधे महत्वपूर्ण हो जाता है। अब हम बात करते हैं अग्नि तीन की। तो जब हम अग्नि तीन की बात कर रहे हैं तो आपको क्या याद रखना है, दो चरण, ठोस प्रणोदक, मध्यवर्ती दूरी और ये 3000 से 5000 किलोमीटर तक की बैलिस्टिक मिसाइल है। देखिए, अब एक बात और आपको ध्यान रखना है कि जितनी भी हम मारक क्षमता देख रहे हैं यहाँ पर, चाहे वो 1000, 2000, 3000, 5000 लिखा हुआ हो, आप अगर अलग-अलग स्रोतों पे जाएंगे तो आप देखेंगे कि ये अलग-अलग स्रोत आपको अलग-अलग प्रकार से मारक क्षमता बताएंगे। तो हमने क्या किया है कि इसका एक एवरेज लेकर के उसी प्रकार से आपको मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। लेकिन परीक्षा में जब आपको प्रश्न पूछे जाएंगे तो क्या होगा कि परीक्षा में या तो सटीक नंबर दिया जाएगा और ये अगर अंक दिया जाता है तो परीक्षा में क्या होगा कि परीक्षा में या तो मान लीजिए 3000 से 5000 की जगह पे 3000 से 4500 लिखा जाए, या 3500 से 5000 लिखा जाए, या 3000 से 5000 लिखा जाएगा। तो आपको याद रखना है कि ये सभी जो हैं सही माने जाएंगे वहां पर। अगर उन्हें गलत देना होगा तो वो क्या करेंगे कि आपको सीधे सीधे 7000, 10,000, 1000, 1500 इस प्रकार के अंक का उपयोग करेंगे, जो कि मारक क्षमता से बहुत अधिक दूरी पर होगा, जो कि असल मार्क मारक क्षमता से बहुत ही अलग होगा। तो इसलिए आपको याद रखना है कि हालांकि 3000 से 5000 लिखा गया है, लेकिन परीक्षा में हो सकता है कि 3000 से 4500, 3500 से 5000 इस प्रकार के अंक दिए जाएं और वो सभी सही माने जाएंगे। लेकिन अगर बहुत दूर जाकर के, जैसे 7000, 10,000, 1000, 1500, 2000 इस प्रकार के अंक का इस्तेमाल किया जाता है, तो ये आप मान के चलें कि वो गलत होगा। तो यहाँ पर आप ये याद रखें कि 2000 किलोग्राम विस्फोटक शक्ति को 3000 किलोमीटर तक और उससे कम विस्फोटक शक्ति को 5000 किलोमीटर तक ले जाने की ये क्षमता रखता है। तो ये हो गई अग्नि तीन की बात। अब हम बात करते हैं अग्नि चार की। तो जहां तक बात है अग्नि चार की, तो फिर से ये ध्यान रखें, दो चरण, ठोस प्रणोदक या ठोस नोदक जो भी आप कहना चाहें, मध्यवर्ती दूरी 3500 से 4000 किलोमीटर। आप ध्यान रखें कहीं कहीं पर आपको 3000 से 4000 किलोमीटर भी लिखा हुआ मिल सकता है। बैलिस्टिक मिसाइल। तो ये चार प्रमुख तथ्य हैं जो आपको याद रखने होंगे।
800 किलोग्राम का विस्फोटक शक्ति को ले जा सकता है और परमाणु मुखास्त्र ले जाने में भी सक्षम है। इसे भी हम ट्रांसपोर्टर इरेक्टर लॉन्चर के इस्तेमाल से प्रयोग कर सकते हैं, प्रक्षेपित कर सकते हैं। तो अग्नि चार के बारे में ये कुछ प्रमुख तथ्य हैं जो आप याद रख सकते हैं। इस पर आधारित 2014 में एक प्रश्न भी पूछा जा चुका है। बहुत सामान्य सा प्रश्न था, तीन वाक्य वहां पे आपको दिए गए थे, उसमें से तीसरा वाक्य जो था उसमें ऐसा लिखा था कि ये 7500 किलोमीटर तक की दूरी तय कर सकता है, जो कि पूर्णतः गलत है। और ये जो तीसरा जो वाक्य था ये चार ऑप्शन में से तीन ऑप्शन में ये था, यानी कि तीन ऑप्शन तो सीधे सीधे गलत हो गए, एक ही ऑप्शन आपके पास बचता था। तो अग्नि चार पर प्रश्न पूछा गया था। एक वाक्य था कि धरातल से धरातल तक की दूरी तय करता है, बिल्कुल सही है। आपको याद होगा हमने बात की थी कि ये सतह से सतह जितनी भी अग्नि मिसाइलें हैं सारी सतह से सतह की मारक क्षमता रखती हैं, तो ये सही वाक्य हो गया। उसके बाद फिर एक और जो वाक्य था वो ईंधन पर था, जिसमें लिखा हुआ था कि तरल ईंधन का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि गलत है, आप यहाँ देख सकते हैं, तो वो भी गलत वाक्य था। तीसरे वाक्य में ऐसा लिखा था कि ये 7500 किलोमीटर तक की दूरी तय कर सकता है, जो कि फिर से गलत है। तो इस प्रकार से आपसे प्रश्न पूछे जा चुके हैं पहले आपके परीक्षा में भी, तो ध्यान रखिए इन बातों का। तो इसलिए ये जो भाग है ये सबसे प्रमुख भाग होता है किसी भी मिसाइल के बारे में कि कितने चरण हैं, कैसा नोदक या कैसा प्रणोदक का इस्तेमाल किया जा रहा है, किस प्रकार की ये मिसाइल है, कितनी दूरी ये तय कर सकती है। तो ये कुछ प्रमुख बातें हैं जो आपको याद रखना आवश्यक है किसी भी मिसाइल के बारे में। अब हम बात करते हैं अग्नि पाँच मिसाइलों के बारे में। तो जब हम अग्नि पाँच की बात करते हैं तो कुछ खास बातें जो आपको ध्यान रखनी है, ये तीन चरणों में ठोस प्रणोदक अंतर्द्वीपीय मिसाइल है। इसकी जो क्षमता है मार करने की वो है 5000 से 7000 किलोमीटर। अब यहाँ पर आप देखेंगे, अगर आप विभिन्न स्रोतों को देखें तो कहीं पर आप देखेंगे कि 5500 से 5800 लिखा हुआ है, कहीं पर आप देखेंगे 5000 से 6000, कहीं पर आप देखेंगे 5500 से 6500, कहीं कहीं पर 5000 से 8000 भी लिखा हुआ आपको मिलेगा। तो ऐसे में आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आधिकारिक तौर पर कुछ भी बताया नहीं गया है। हम ये मान के चलते हैं कि 5000 से 6000 है, क्योंकि कुछ ऐसे रक्षा मंत्रालय संबंधी ऐसे स्रोत हैं जिन्होंने कहा है कि 5000 से 6000 या 7000 तक की इसकी क्षमता होगी। लेकिन रक्षा संबंधी कई विशेषज्ञों की अगर बात माने तो उनका ये कहना है कि इसकी जो क्षमता है वो 8000 किलोमीटर तक हो सकती है। लेकिन इसकी क्षमता को गोपनीय रखा गया है, इसके बारे में बताया नहीं गया है, तो इसीलिए हम नहीं कह सकते कि इसकी क्षमता क्या होने वाली है। तो आपको ध्यान रखना है कि तीन चरण, ठोस प्रणोदक, अंतर्द्वीपीय मिसाइल, 5000 से 7000 किलोमीटर की क्षमता और ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है। इतना आपको ध्यान रखना है। एक अन्य भाग बहुत ही महत्वपूर्ण है यहाँ पर कि इसमें multiple independently targetable re entry vehicle मुखास्त्र ले जाने की भी क्षमता है। इसका अर्थ क्या होता है ये समझना आवश्यक है, क्योंकि ये जो क्षमता है और ये जो तकनीक है ये बहुत ही कम देशों के पास मौजूद है। जैसे अगर हम बात करें तो रूस के पास, चीन के पास, ब्रिटेन के पास, अमेरिका के पास, और इसके साथ साथ इजराइल, ईरान और पाकिस्तान, ये भारत के अलावा कुछ ऐसे देश हैं जिसके पास ये जो क्षमता है, ये जो तकनीक है, ये मौजूद है। तो इस तकनीक का अर्थ क्या होता है, इसे हम समझते हैं। तो इस चित्र को आप देखिए, तो दो तरह की मिसाइलें आप यहाँ पर देख सकते हैं। पहला जो कि एक सामान्य मिसाइल है और दूसरा जो कि M I R V missile है, यानी multiple independently targetable re entry vehicle missile. तो इसका अर्थ क्या होता है कि आप जैसे कि अगर आप चित्र में देखें तो पहला जो सामान्य मिसाइल है उसमें आप क्या देख रहे हैं कि एक ही मुखास्त्र है, लेकिन अगर आप दूसरे चित्र की ओर ध्यान देंगे तो आपको नजर आएंगे कि यहाँ पर एक से अधिक मुखास्त्र आपको इस मिसाइल के अंदर नजर आ सकते हैं। तो ये जो होता है इसको हम M I R V missile कहते हैं, यानी multiple independently targetable re entry vehicle missile. तो एक ही बार जिस मिसाइल का आपने प्रक्षेपण किया है उसी से आप विभिन्न लक्ष्यों को एक साथ साध सकते हैं। तो इसलिए हम इस तकनीक का उपयोग करते हैं और इसलिए ये तकनीक का होना भारत के पास एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात हो जाती है। अगर आपको याद हो तो जनवरी 2020 में जब कासिम सुलेमानी को अमेरिका ने मारा था, जो मिसाइलें दागी थी इराक से ईरान के ऊपर, उसके बाद ईरान ने भी इराक के कुछ ठिकानों के ऊपर कुछ मिसाइलें दागी थी। तो ये जो मिसाइलें थी ये एम I R V मिसाइलें थी। ये ईरान ने पहली बार इसका उपयोग किया था अमेरिका के विरुद्ध जब उसने लक्ष्य साधने की कोशिश की थी। तो इसीलिए ये जो तकनीक है ये किसी भी देश के पास होना उस देश के लिए, उसकी प्रतिरक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। तो भारत के पास भी अग्नि पाँच मिसाइलों के साथ ये जो तकनीक है ये उपलब्ध है। इसके साथ ही साथ बात कभी-कभार होती है अग्नि छः मिसाइलों की भी। आप अगर पिछले कुछ वर्षों के समाचारों पर ध्यान देंगे तो बात होती है कि अग्नि छः भी डी आर डी ओ के द्वारा बनाया जा रहा है। अग्नि छः मिसाइल क्या होगा? अग्नि छः मिसाइल एक ऐसी मिसाइल होगी जिसकी मारक क्षमता और भी अधिक होगी। इसकी मारक क्षमता हो सकता है कि बारह हज़ार किलोमीटर तक की हो। हालांकि भारत ने इस बात का खंडन किया है। भारत ने कहा है कि कोई भी ऐसी मिसाइल भारत नहीं बना रहा जिसकी की क्षमता आठ हज़ार किलोमीटर से अधिक की होगी। लेकिन अगर रक्षा विशेषज्ञों की माने, भारत के विशेषज्ञ या अन्य देशों के विशेषज्ञ, अमेरिका स्थित कुछ विशेषज्ञों का भी ये मानना है कि अग्नि छः मिसाइल जो भारत बना रहा है इसकी मारक क्षमता बारह हज़ार किलोमीटर तक की होगी। बात यह है कि भारत क्यों नहीं मान रहा, भारत इस बात का खंडन क्यों कर रहा है? क्योंकि अगर आप बात करें इन मिसाइलों की, चाहे आप अग्नि पाँच मिसाइलों की बात करें या अग्नि छः मिसाइलों की बात करें, तो ये ऐसी मिसाइलें हैं जो कि भारतीय उपमहाद्वीप के बाहर जाकर भी मारने की क्षमता रखती हैं। इनकी मारक क्षमता यूरोप तक की है।
तो कई यूरोपीय देश संबंधी जितने भी रक्षा विशेषज्ञ हैं, उनका ये मानना है कि जब भारत की कोई दुश्मनी किसी भी यूरोपीय देश के साथ है नहीं, तो ऐसी मिसाइल को रखने का मतलब क्या बनता है जो कि यूरोप के किसी भी देश को जा करके भी मार करने की क्षमता रखता है। तो बात यहाँ पर ऐसी है, अगर मैं वापस आपको टीके वाले उदाहरण यानी वैक्सीन वाले उदाहरण के पास ले जाऊँ, तो आप बात करें अगर पोलियो की या किसी भी अन्य किसी ऐसे बीमारी की जिसके प्रति आप, जिसके लिए आप टीका लगवाते हैं, वैक्सीन लगवाते हैं, तो वो इसलिए नहीं लगवाते हैं क्योंकि आपको वो बीमारी है या आपको वो बीमारी होने की क्षमता बहुत अधिक है। हो सकता है क्षमता एक प्रतिशत या दो प्रतिशत ही हो, हो सकता है कि संभावना एक प्रतिशत या दो प्रतिशत ही हो, लेकिन बात यहाँ पर ऐसी है कि संभावना है, तो इसलिए आप उस वैक्सीन को लेते हैं, उस टीके को लेते हैं। हो सकता है कि कल जाकर के एक ऐसी वैक्सीन भी आ जाए, ऐसा टीका भी आ जाए जो कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध आप यूज़ कर सकें, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं होता कि आपको कोविड नाइन्टीन है या आपको कोविड नाइन्टीन होने की संभावना बहुत अधिक है। हम यहाँ पर अभी ये देख रहे हैं कि ये एक महामारी के रूप में फैल चुका है, तो उसके अगेंस्ट टीके की आवश्यकता है, और जिस दिन भी इसके विरुद्ध एक टीके का आविष्कार हो जाएगा, जिस दिन भी इस टीके की खोज हो जाएगी, उस दिन हम ये देखेंगे कि इसके टीके को, को भी लोग बड़ी संख्या में लेंगे। तो इसलिए जहाँ तक बात होती है ऐसे मिसाइलों की जैसे अग्नि पाँच हो जाए या संभावित अग्नि छः हो जाए, तो ऐसी मिसाइलें आपको एक सुरक्षा प्रदान करती हैं, एक प्रतिरक्षा प्रदान करती हैं, और जितने भी देश जो हो सकता है आपके आपके दोस्त हों, आप ये नहीं कह सकते कि आज से 20 साल 50 साल बाद भी आपके दोस्त रहेंगे। अंतर्राष्ट्रीय संबंध में कोई भी ऐसा संबंध नहीं है जो हमेशा के लिए टिका हुआ रहता है। आज के जो आपके दोस्त हैं वो कल के आपके दुश्मन हो जाएंगे। तो इसलिए आपको जो तैयारी है, तैयारी सारे देशों के लिए रखना होगा। तैयारी आपको ऐसी रखनी होगी कि किसी भी देश को ये पता होना चाहिए कि वो आपके विरुद्ध किसी भी प्रकार की लड़ाई नहीं लड़ सकते, वो आपके विरुद्ध युद्ध नहीं लड़ना चाहेंगे। तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है अग्नि पाँच और अग्नि छः मिसाइलों के बारे में भी, कि अग्नि छः मिसाइल की जब हम बात करते हैं तो ये भी एक बैलिस्टिक मिसाइल होगी। तीन चरण या कभी-कभी कहीं-कहीं पर अगर आप समाचारों को देखें तो चार चरण में इसके प्रणोदक के होने की बात होती है। और साथ ही साथ हम बात करते हैं कि 8000 से 10000 तक तो मारक क्षमता होगी, हो सकता है कि इसकी मारक क्षमता 12000 किलोमीटर तक की हो। तो ये एक अंतर्द्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल हो जाती है इस प्रकार से। तो ये बात हो गई अग्नि मिसाइल के बारे में, अग्नि परिवार के सारी मिसाइलों के बारे में। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पृथ्वी मिसाइलों के बारे में। अब हम इस कार्यक्रम की दूसरी मिसाइल की श्रेणी की तरफ चलते हैं जिसका नाम है पृथ्वी। तो पृथ्वी के अंतर्गत तीन प्रकार की मिसाइलें हैं, पृथ्वी एक, पृथ्वी दो और पृथ्वी तीन। तो सबसे पहले ये याद रखें कि पृथ्वी एक को बनाया गया है भारतीय सेना के लिए, पृथ्वी दो को बनाया गया है भारतीय वायुसेना के लिए और पृथ्वी तीन को बनाया गया है भारतीय नौसेना के लिए। तो इन तीनों अलग-अलग श्रेणियों के सेना के लिए अलग-अलग प्रकार की मिसाइलें तैयार की गई हैं।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं पृथ्वी एक की बात कर रहे हैं। ये एकल चरण तरल प्रणोदक 40 से 150 किलोमीटर तक की दूरी को तय कर सकता है और 1000 किलोग्राम के विस्फोटक क्षमता ये रखता है। ये हो गया पृथ्वी एक जो कि थल सेना के लिए। इसके बाद आता है पृथ्वी दो जो कि फिर से एकल चरण तरल प्रणोदक 250 से साढ़े तीन सौ किलोमीटर तक की मारक क्षमता रखने वाला और 500 किलोग्राम का विस्फोटक क्षमता इसके पास हम देख सकते हैं। ये जो है ये वायुसेना का संस्करण है। इसके बाद आता है पृथ्वी तीन, दो चरण ठोस प्रणोदक 300 से साढ़े तीन सौ किलोमीटर तक की दूरी और 1000 किलोग्राम तक का विस्फोटक। तो ये क्षमता है पृथ्वी तीन की जो कि हमारी नौसेना के लिए बनाया गया है। साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि इसका एक और नाम भी दिया गया है, ये नाम है धनुष। तो ध्यान रखेंगे अगर धनुष मिसाइल के बारे में पूछा जाता है या पृथ्वी तीन के बारे में पूछा जाता है तो दोनों एक ही मिसाइल है। तो ये दोनों बात आप ध्यान रख सकते हैं। इसके साथ साथ एक बात और जो आप ध्यान रख सकते हैं वो है पृथ्वी एक के बारे में कि पृथ्वी एक के बदले प्रहार मिसाइल को उपयोग में लाया जाएगा। तो पृथ्वी एक का दूसरा नाम प्रहार नहीं है, लेकिन पृथ्वी एक की जगह पर प्रहार मिसाइल का इस्तेमाल भारत करेगा। पृथ्वी दो वायुसेना, पृथ्वी तीन नौसेना और पृथ्वी तीन का ही एक और नाम है धनुष। तो अगर आप इन तथ्यों का ध्यान रखें तो आपकी प्रारंभिक परीक्षा में मेरे हिसाब से इससे बाहर प्रश्न नहीं आएंगे। तो ये आप देख सकते हैं धनुष का चित्र अपनी स्क्रीन पर। आगे बढ़ते हैं और तीसरी श्रेणी की तरफ चलते हैं। आगे बढ़ते हैं और जैसा कि हमने बात की प्रहार के बारे में, तो प्रहार क्या है? एकल चरण ठोस प्रणोदक 150 किलोमीटर तक की दूरी को तय करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल है। सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है ये। परमाणु मुखास्त्र के सहित 200 किलोग्राम तक का विस्फोट शक्ति ले जाने में ये समर्थ है। और जैसा कि हमने इसके बारे में चर्चा की थी, पृथ्वी एक के स्थान पर अब इस्तेमाल किया जा रहा है भारत द्वारा। तो ये है प्रहार। अब हम तीसरी श्रेणी की तरफ बढ़ते हैं और तीसरी श्रेणी जो है वो है त्रिशूल। तो त्रिशूल क्या है? कम दूरी की सतह से वायु मारक मिसाइल जिसका उपयोग नौसेना द्वारा तत्कालिक युद्ध कार्रवाई करने के लिए, यानी कि जिसकी हमने बात की थी टैक्टिकल मिसाइल, इसे आप कह सकते हैं। एकल चरण की ठोस प्रणोदक सुपरसोनिक मिसाइल है। अब यहाँ पर एक नया शब्द आपके लिए आ गया है सुपरसोनिक। तो सुपरसोनिक किसे कहते हैं? तो बस आपको इतना याद रखना है कि जब भी कोई ऐसा वाहन हो जो कि ध्वनि की रफ्तार से ज़्यादा तेज चल रहा हो तो आप उसे सुपरसोनिक कह सकते हैं। तो एक यहाँ पर एक शब्द है आपको याद रखना है जिसे हम मैक कहते हैं। अंग्रेजी में आप इस तरह से लिख सकते हैं मैक। तो मैक एक ऐसा रफ्तार है जिसे कि हम ध्वनि के साथ जोड़ करके देखते हैं। जब आप कहते हैं कि किसी वाहन का रफ्तार है एक मैक, तो एक मैक का अर्थ ये होता है कि ये ध्वनि की रफ्तार से चल रहा है। और यदि गति और तेज हो जाती है, यदि हम कहते हैं कि दो मैक की गति से कोई एक वाहन चल रहा है, तो इसका अर्थ ये होता है कि ध्वनि की रफ्तार से दुगनी गति से ये आगे बढ़ रहा है। तो जब भी एक मैक से ऊपर की कोई भी गति होती है तो उसे हम सुपरसोनिक कहते हैं। इसी के बाद एक और शब्द आता है जिसे हम कहते हैं हाइपरसोनिक। तो जब भी आप इस शब्द को देखें हाइपरसोनिक, तो इसका अर्थ ये होता है कि जो गति है वो पांच मैक से अधिक है। गति पांच मैक से अधिक है, इसका अर्थ ये है कि ध्वनि की गति से पांच गुना ज्यादा गति से वो वाहन चल रहा है। तो सुपरसोनिक, हाइपरसोनिक। एक और शब्द जो आप सुनेंगे कई बार वो होता है सबसोनिक। तो जब भी आप इस शब्द को देखें सबसोनिक, तो इसका अर्थ यह होता है कि ध्वनि की गति से कम गति से वो वाहन आगे बढ़ रहा है। तो सबसोनिक, हाइपरसोनिक, सुपरसोनिक, इन तीन शब्दों का आप ध्यान रखें कब किसे हम कहते हैं। तो जब भी जो गति है वो एक मैक से कम हो तो हम कहेंगे सबसोनिक, जब एक मैक से अधिक हो लेकिन पांच मैक से कम हो तो हम कहेंगे सुपरसोनिक, और जब पांच मैक से अधिक की गति से कुछ आगे बढ़ रहा हो तो उसे हम कहेंगे हाइपरसोनिक। तो ये तीन शब्दों का ध्यान रखें। तो जब हम त्रिशूल की बात कर रहे हैं तो ये सुपरसोनिक मिसाइल है, यानी ये ध्वनि की रफ्तार से अधिक रफ्तार से ये आगे बढ़ती है। इसका प्रयोग निम्न स्तर के हमले का प्रतिरोध करने के इरादे के साथ बहुत ही कम प्रतिक्रिया समय पर किया जाता है। इसकी मारक क्षमता आप देख सकते हैं केवल 9 किलोमीटर। इसीलिए हम कह रहे हैं कि ये एक टैक्टिकल मिसाइल है, क्योंकि जिस समय आप युद्ध क्षेत्र में होंगे उस समय इसका उपयोग किया जाएगा। तो ये है त्रिशूल, जो कि integrated guided missile development programme के तहत भारत ने बनाया था। हालांकि आज के दिन में हम ये देखते हैं कि त्रिशूल मिसाइल का उपयोग अब नहीं किया जाता है भारत द्वारा, लेकिन फिर भी क्योंकि ये उस कार्यक्रम का भाग है तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना चाहिए कि ये क्या है। चौथा मिसाइल श्रेणी है आकाश। तो जहां तक बात है आकाश की, तो आकाश के बारे में एक बात और ध्यान रखना है कि ये राजेंद्र नामक एक रडार सहित मध्यम दूरी वाली सतह से वायुमंडल पर प्रहार, यानी सतह से वायु पर प्रहार करने वाली मिसाइल है। तो जहां तक बात आकाश की आती है तो आकाश को ये भी कहा जाता है कि आकाश अभी तक का शायद हमारा सबसे खर्चीला कार्यक्रम रहा है, क्योंकि सतह से वायुमंडल तक जाने की मारक क्षमता रखने वाला मिसाइल बनाना आसान नहीं रहा है हमारे लिए। एक बात और ध्यान रखना है आपको कि इसमें रैमजेट नामक प्रणोदक प्रणाली का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके कारण ये भी एक सुपरसोनिक मिसाइल बन जाती है।
तो सुपरसोनिक मिसाइल होने का अर्थ क्या होता है, अभी हमने इसके बारे में पढ़ा था। 18,000 मीटर तक की ऊंचाई तक ये जा करके 30 किलोमीटर तक की दूरी को ये लक्ष्य साध सकता है। और जहाँ तक हम बात करते हैं इसके साथ साथ जो राजेंद्र नामक रडार है, तो इस रडार के होने के कारण ये 80 किलोमीटर की दूरी से ही किसी भी लक्ष्य का पहचान ये कर सकता है और 30 किलोमीटर तक की दूरी ये साध सकता है, उतनी मारक क्षमता इसकी है। तो ये कुछ बातें हैं आकाश मिसाइल के बारे में जो आपको ध्यान रखना होगा। तो यहाँ पर एक बात और जो आपको ध्यान रखना है, आपको ये बात ध्यान रखना है कि कोई भी ऐसी मिसाइल जो आपकी ओर हमला कर रही हो उसे नष्ट करने के लिए भी आकाश मिसाइल का इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि रडार जो है, जो राजेंद्र नामक रडार है, वो सबसे पहले देख लेगा कि कौन सा ऐसा मिसाइल है जो आपकी तरफ हमला कर रहा है और उसे आकाश में ही नष्ट कर दिया जाएगा, उसे वायुमंडल में ही नष्ट कर दिया जाएगा, जिसके लिए आकाश नामक मिसाइल का उपयोग किया जा सकता है। तो ये आप चित्र देख सकते हैं आकाश मिसाइल की। आगे बढ़ते हैं, पांचवा जो श्रेणी है वो है नाग। तो ये युद्ध में तात्कालिक स्थिति के लिए एक एंटी टैंक मिसाइल यानी गैर टैंक मिसाइल है। इसे हम अंग्रेजी में एंटी टैंक मिसाइल कहते हैं। मारक क्षमता चार किलोमीटर है। एक प्रमुख बात जो आपको याद रखना है वो ये है कि ये एक तीसरी पीढ़ी की fire and forget anti tank missile है। फायर एंड फॉरगेट, तो इसका अर्थ ये होता है कि जब भी आप किसी ऐसे मिसाइल का उपयोग कर रहे होते हैं जिसका आपने एक बार जब प्रक्षेपण कर दिया, जब आपने उसे लॉन्च कर दिया, तो उसके बाद आपको आगे उसे नहीं संभालना पड़ता, आगे जा करके उसे किसी भी प्रकार के गाइडेंस सिस्टम की ज़रूरत नहीं पड़ती। वैसे सारी मिसाइलों को हम फायर एंड फॉरगेट मिसाइल कहते हैं। तो सामान्यतः हम ये देखते हैं कि जो भी छोटी दूरी वाली मिसाइलें होती हैं, कम दूरी वाली मिसाइलें होती हैं, जिन्हें आप टैक्टिकल मिसाइल भी कई बार मान करके जिनका उपयोग करते हैं, ये सारे मिसाइलें कई बार फायर एंड फॉरगेट मिसाइलें होती हैं कि एक बार आपने जब निशाना साध दिया तो उसके बाद आगे जा कर के आपको उसे गाइड नहीं करते रहना पड़ेगा। तो ये हो जाता है फायर एंड फॉरगेट मिसाइल। दो मूल रूपांतरण होते हैं इसके, एक है नमिका नाग मिसाइल वाहक और दूसरा है एच ए एल ध्रुव हेलीकॉप्टर। इसके अलावा एक और जो है उसे हम कहते हैं हेलीकॉप्टर नाग, अंग्रेजी में इसका नाम दिया गया है हेलीना। हेली आता है हेलीकॉप्टर से, ना आता है नाग से। तो हेलीकॉप्टर नाग एक और उन्नत रूपांतरण है इसी नाग श्रेणी का, जिसे हम एंटी टैंक मिसाइल की तरह इस्तेमाल करते हैं। तो ये हो गई पांचवी श्रेणी। तो ये जो पांच श्रेणी है ये आ जाती हैं आपके integrated guided missile development programme के तहत। तो ये पांच श्रेणियां आपको याद रखनी है। यहाँ पर से आपको सीधे सीधे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। हमने पहले भी देखा है कि यहाँ पर से आपकी प्रारंभिक परीक्षा में कई सारे प्रश्न पूछे गए हैं। बहुत ही साधारण से भी सवाल पूछे जा सकते हैं, जैसे आपको चार नाम दे दिए जाएंगे। मान लीजिए आपको चार नाम दिए जाते हैं, नाग, आकाश, पृथ्वी और ब्रह्मोस। ये चार नाम आपको दे दिए जाएं और पूछा जाए कि इनमें से कौन सी ऐसी मिसाइलें हैं जो कि integrated guided missile development programme के का हिस्सा है, तो इसमें आपको याद रखना होगा कि ब्रह्मोस इसका हिस्सा नहीं है। और फिर आपसे पूछा जा सकता है केवल एक, दो और तीन, केवल दो और तीन, एक दो और तीन, एक दो तीन और चार, इस प्रकार से आपसे चार आपको ऑप्शन दिए जा सकते हैं। तो ध्यान रखें कि कौन सी पांच ऐसी मिसाइलें हैं जो कि इस कार्यक्रम का हिस्सा है। तो ये पहला हिस्सा हो गया। अब इसके बाद भी कई सारी ऐसे मिसाइलें हैं जो कि इस कार्यक्रम का हिस्सा नहीं रही हैं, परंतु ये हमारे लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण मिसाइलें रही हैं।